हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। मैं गायत्री आसरी। तो सबसे पहले मैं आपको एक ज़रूरी बात बताना चाहूँगी कि मैंने पिछले हफ्ते ही Umbrella kurti की वीडियो यूट्यूब और फेसबुक पर डाली थी, जो किसी टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से आधी ही चली थी और वो वीडियो ये है। और मुझे पता भी नहीं था, कई बार ऐसा हो जाता है। फेसबुक पर ही किसी ने मुझे कमेंट करके बताया था, तब मुझे पता चला। और ये वीडियो मैंने beginners के हिसाब से अपना हंड्रेड परसेंट देखकर बनाई थी और उसी को ही मुझे डिलीट करना पड़ा। तो वीडियो बनाने में कितनी मेहनत लगती है ये आप सभी लोग जानते होंगे। मुझे थोड़ा लॉस तो हुआ, बट कोई बात नहीं। तो मैं सबसे पहले उस इंसान को ही धन्यवाद देना चाहूँगी जिन्होंने मुझे कमेंट करके बताया। वीडियो को डिलीट जैसे मैंने किया तो उसका कमेंट भी डिलीट हो गया और मुझे कमेंट कैसे लाया जाता मुझे नहीं पता। यदि आपको पता हो तो मुझे बताना, उसको मैं पर्सनल मैसेज करके धन्यवाद देना चाहूँगी। तो इसलिए मैं इस वीडियो को वापस डाल रही हूँ और इस वीडियो को आप अपना पूरा प्यार देना और बताना ये कैसी है। तो मुझे लगता है कि इस वीडियो को देखने के बाद आप हंड्रेड परसेंट जो है Umbrella frock की cutting कर लोगे। जिसको नहीं आती है ना वो भी इसकी cutting कर लेगा, क्योंकि मैं इस तरीके से बताने वाली हूँ, इसमें बारीकी के साथ आपको स्टेप बाय स्टेप पूरा समझाने वाली हूँ। तो देखिए, जो मैं वीडियो बनाती हूँ वो beginners को ध्यान में रखते हुए ही बनाती हूँ। तो मैंने यहाँ पे जो है कपड़ा लिया चार मीटर। चार मीटर कपड़े में मैं प्लाजो भी बनाऊँगी और ये Umbrella frock भी बनाऊंगी। तो यहाँ पे प्लाजो की मैं वीडियो नहीं डालने वाली हूँ, इसकी वीडियो मैं नेक्स्ट लेके आऊँगी। तो सबसे पहले मैं टॉप पार्ट की cutting करूँगी जो अस्तर पर करने वाली हूँ। तो आप बिना अस्तर के भी बना सकते हो इसको। मेरा ये जॉर्जेट का कपड़ा है इसलिए मैं अस्तर लगाऊंगी। तो मैंने यहाँ पे जो है अस्तर लिया है। तो देखिए, मैं यहाँ पे कपड़े का अरज बता देती हूँ। तो यहाँ पे कपड़े का अरज है बाईस इंच, यानी कि चौवालीस इंच का इसका अरज है। तो फोर फोल्ड करने के बाद मेरे दो पीस यहाँ से निकल जाएंगे, बड़ी आराम से निकल जाएंगे। तो फोर फोल्ड करने के बाद मैंने जो है कि कर लिया और ये मेरा ग्यारह इंच है, यानी कि चेस्ट के अनुसार ही आपको कपड़े को फोर फोल्ड करना है। यदि नहीं निकलता ना, आपको ब्लाउज़ की तरह निकालना है, एक पार्ट इस साइड से और दूसरा पार्ट आपको दूसरी तरफ से, जैसे ब्लाउज़ में निकालते हो सेम तरीके से। तो मैं फोर फोल्ड करने के बाद ही निकालूंगी, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे कपड़े को जो है फोर फोल्ड भी कर लिया है। जो खुला भाग है ना वो मैंने अपनी तरफ रखा है और बंद भाग मैंने आपकी तरफ रखा है। अब आगे से आपको जो है ना क्वार्टर इंच के करीब आपको छोड़ना है, जैसे हुकाई में आप छोड़ते हो ना ब्लाउज़ में, वैसे ही इसमें भी छोड़ना है। और ये मैंने नीचे वाला भाग है ना वो छोड़ा, ऊपर वाला भाग नहीं छोड़ा है, नीचे से मैंने एक्स्ट्रा रखा है, ठीक है। तो मेरे यहाँ पे पूरा आ रहा है। तो देखिए, सबसे पहले ऊपर से आपको सीधी लाइन लगानी है इसके टेढ़ेपन निकालने के लिए। तो मैं ये लाइन लगा देती हूँ। उसके बाद आपको आधा इंच का निशान और लगाना है और वो मैं क्यों लगा रही हूँ वो आपको आगे पता चल जाएगा। तो मैं ये निशान लगा लेती हूँ आधा इंच का। और यहाँ पे मैं जो निशान लगाने वाली हूँ वो पहले मैं बैक साइड के हिसाब से लगाऊंगी। तो देखिए, जो ऊपर वाला पार्ट है ना वो पीछे का पल्ला होगा और जो नीचे वाला है ना वो आगे का पल्ला होगा, क्योंकि आगे मैं डिजाइन बनाने वाली हूँ, ठीक है। अब सबसे पहले आपको शोल्डर का निशान लगाना है। जितना भी आपका शोल्डर ना उतना ही आपको निशान लगाना है, क्योंकि मैं जो पीछे का गला है ना वो तीन इंच का बना रही हूँ। जब तीन इंच का गला बनाते हो ना, जितना भी आपका शोल्डर आता है ना उतना ही आपको निशान लगाना होता है। यदि यहाँ पर मैं कॉलर वाला बनाती ना तो फिर मुझे यहाँ पे आधा इंच का निशान और लेना होता, वो भी silai के लिए, ठीक है।
लेकिन यहाँ पे पीछे का गला तीन इंच रखने वाली हूँ, इसलिए मैंने शोल्डर सात इंच रखा है और आर्म होल की लंबाई मैं सात रखूँगी। तो जितना शोल्डर लेते हो ना उतना ही आपको आर्म होल की लंबाई रखनी होती है। आप कम रख लीजिएगा, ज़्यादा कभी भी मत रखना। अगर ज़्यादा होगी ना तो उसका इलाज थोड़ा मुश्किल है, अगर कम होगी ना आर्म होल की लंबाई तो आप उसको ज़्यादा cutting भी कर सकते हो बाद में, ठीक है। तो मैंने निशान लगा दिया। इसके बाद चोली की लंबाई रखनी है, जितनी आपकी चोली है ना लंबाई तैयार है उसमें आपको एक इंच और प्लस करना है। तो मैंने यहाँ पे पंद्रह इंच की लंबाई रखी है, तो आप अपने हिसाब से रख लीजिएगा। अब इसके बाद चेस्ट का निशान लगाना है, जितनी भी आपको लूजिंग रखनी है ना, दो इंच तीन इंच, यानी कि पूरी चेस्ट में जितनी भी लूजिंग रखने के बाद उसको फोर्थ करना है और उसका आपको निशान लगाना है। डेढ़ इंच आपको मार्जिन लेना है। ठीक इसी प्रकार आपको कमर पे करना है कि जितनी भी आपको लूजिंग रखनी है पूरे में, उसमें लूजिंग रखने के बाद उसको फोर्थ करना है। फोर्थ करने के बाद उसका आपको निशान लगाना है। फिर आपको एक इंच डाट के लिए निशान लगाना है, फिर डेढ़ इंच आपको एक्स्ट्रा मार्जिन लेना है, ठीक है। अब इसके बाद इस निशानों को आपको मिला देना है। तो देखिए यहाँ पे जो लूजिंग होती है वो अपनी पसंद के अकॉर्डिंग रखता है, मैंने सिर्फ आपको तरीका बताया है। अब इसके बाद एक इंच का निशान आपको कमर के साइड लगाना है और आपको डाट के लिए यहाँ पे निशान लगाना है। तो मैं यहाँ पे साढ़े तीन का लगाऊंगी और आधा आधा इंच दोनों तरफ लगाते हुए यहाँ पे जो निशान है उसको कमर के निशान से तिरछा मिला दूंगी। इससे आपके जो है साइड से लटकेगी नहीं जो है frock है। अब इसके बाद आपको गले का निशान लगाना है, तो ढाई इंच का मैं गला रखूँगी, आप तीन इंच भी रख सकते हो। और जो ये गले का निशान है वो मैं ऊपर तक ले लेती हूँ। और जो मैंने आधा इंच का पहले निशान लगाया था वो मैंने इसलिए लगाया था, यहाँ पे आपको तिरछा मिलाना है। तो इस प्रकार आप तिरछा मिला दीजिएगा। जो ऊपर वाला ये पल्ला है ना वो आपका पीछे वाला पल्ला होगा, जो आधा इंच एक्स्ट्रा होगा। अब इसके बाद आपको आर्म होल का जो है हाफ का निशान लगाना है और यहाँ पे आपको गोलाई कर देनी है। तो देखिए यदि आप पीछे वाला पल्ला बढ़ाकर cutting कर रहे हो ना तो पहले पीछे वाले पल्ले के हिसाब से निशान लगाए और cutting करें, क्योंकि beginners कई बार आगे वाले पल्ले के हिसाब से निशान लगाती है और cutting कर देती है और कपड़े को बिगाड़ लेती है। तो मैंने इसकी cutting कर ली। अब इसके बाद आपको निशान नीचे वाले पल्ले पे लेने हैं, ठीक है। गले का निशान लेना है, फिटिंग का निशान लेना है और जो चेस्ट लाइन है ना उसका निशान लेना है। तो मैं ये निशान उतार लेती हूँ। ऊपर वाला पल्ला ना उसको उतार दीजिएगा, क्योंकि ये जो है पल्ला पीछे वाला पल्ला है और ये जो है फ्रंट वाला पल्ला है। अब आगे से क्वार्टर इंच का निशान लगाया है और आपको सात इंच का आर्म होल का वैसे ही निशान लगाना है जैसे पहले लगाए थे सेम तरीके से, ठीक है। तो मैं ये निशान लगा लेती हूँ। अब उसके बाद जो ना ऊपर से भी मैंने ना आधा इंच का जो एक्स्ट्रा लिया था ना निशान, तो उसको भी आपको यहाँ पे शोल्डर पे लगाना है पहले। तो मैं यहाँ पे पहले आपको सीधा निशान लगा लेती हूँ जो आधा इंच का पहले लिया था, सेम तरीके से मैं यहाँ आपको बताऊँगी अच्छी तरह से। तो मैंने पीछे वाले पल्ले के हिसाब से पहले निशान लगाए थे, इसलिए यहाँ पे निशान लगाने होंगे दोबारा। तो मैंने ये निशान लगा लिया। इसके बाद आपको आर्म होल की तरफ एक या सवा इंच के करीब अंदर की तरफ निशान लगाना है और लाइन को आपको तिरछा मिलाते हुए यहाँ पे आपको आर्म होल की गोलाई कर देनी है। तो मैं आपको यहाँ पे आर्म होल की गोलाई कर लेती हूँ। तो इस प्रकार ये आप एक इंच भी कम कर सकते हो। अब गले का निशान लगाना है। अब यहाँ पे देखिएगा आपको आर्म होल की तरफ है ना आधा इंच का निशान और लगाना है और जो गले का निशान है ना और जो सीधी लाइन है वहीं से आपको यहाँ से इसको तिरछा मिला देना है। यहाँ पे थोड़ा मेरा कैमरा जो है थोड़ा ब्लैक ब्लैक हो गया है, तो ये देखिए मैंने तिरछा निशान लगा दिया, इसकी cutting कर लेनी है। अब इसके बाद।
तो इस प्रकार जो आगे का पल्ला है ना वो आधा इंच कम हो जाएगा पीछे वाले पल्ले से। और जब भी आप पीछे का गला तीन इंच का बनाते हो ना तो पीछे का पल्ला आपको आधा इंच लेना ही होगा एक्स्ट्रा। अब इसके बाद आपको दोनों पल्लों को एक दूसरे के ऊपर रखना है और रखने के बाद आपको जो है ये निशान लगा लेने हैं फिटिंग का भी, और यहाँ पे मैं डाट का भी जो है निशान लगा लेती हूँ। तो डाट का निशान अपने अनुसार लगा सकते हो। मैंने यहाँ पे साढ़े तीन का लगाया, आप अपने चेस्ट के अकॉर्डिंग लगा सकते हो, चार इंच भी लगा सकते हो। तो मैंने यहाँ पे ये लंबाई रख ली है डाट की। अब इसके बाद जो मैंने निशान लगाया ना वहाँ पे आप नोचस लगा दीजिएगा, फिटिंग पे भी, डाट पे भी, और ऊपर जो है गला है ना उस गले पे भी आपको जो है नोचस लगा देने हैं ताकि ध्यान रहे यानी कि चारों तरफ जो है आपके निशान आ जाएँ। तो मैंने ये लगा लिए हैं। तो देखिए इसको मैन कपड़े पे रख के cutting करना है। तो मैंने यहाँ पे कपड़े को जो है डबल करके उल्टा करके रखा हुआ है और बंद भाग की तरफ मैं क्या करूँगी, पीछे वाला पल्ला निकालूंगी, ठीक है। और जहाँ से खुला भाग है वहाँ से मैं आगे वाला पल्ला निकालूंगी और उसके बाद मैं इसकी cutting कर लेती हूँ। उसके बाद आपको दिखाती हूँ। तो मैंने इसकी cutting कर ली। अब इसके बाद इसको एकदम, अब तो बिल्कुल ही सिंपल सा तरीका है, इसको जो है अस्तर को इसके साथ अटैच करना है पाँच नंबर की silai के साथ। तो मैं इसके तीनों पीस पर पाँच नंबर की silai लगाने के बाद आपको दिखाती हूँ। और आप जब अस्तर को यूज़ करो तो पहले जो अस्तर को आप अच्छी तरह से धो लीजिएगा, उसके बाद ही आपको यूज़ करना है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे silai लगा लिया। अब इसके बाद इसकी फिनिशिंग कर देनी है सभी की, तो मैं इसकी फिनिशिंग कर लेती हूँ। उसके बाद आपको पोटली बटन बनाना बताती हूँ। तो ये देखिए मैंने कपड़े की कुछ कतरन ली है और कपड़े के अंदर ही मैं इसको थोड़ा सा डालूंगी और डालने के बाद अच्छी तरह से इसको आपको होल्ड करना, पकड़ना है और उसके बाद ऊपर से आपको धागा लपेट देना है। इस प्रकार ये पोटली बटन बन जाएंगे और ये मैं इस पर लगाने वाली हूँ। तो देखिए पोटली बटन आप किसी में भी लगा सकते हो। अब मैंने इसकी फिनिशिंग कर ली है। अब इसके बाद क्या करना है, आपको जो है इसको सीधा करना है। सीधा करने के बाद जो मैंने क्वार्टर इंच एक्स्ट्रा लिया था ना, उसी पे आपको सीधी तरफ निशान लगाना है पहले ऊपर से, और यहाँ पे पोटली बटन लगाने हैं। लेकिन उससे लगाने से पहले आपको गले की लंबाई का निशान लगाना है, कितनी आपको गले की लंबाई रखनी है आप अपने अनुसार रख लीजिएगा। तो मैंने यहाँ पे छः साढ़े छः के करीब रखी है। अब निशान से आपको एक इंच और नीचे निशान लगाना है, ठीक है। वहीं से आपको पोटली बटन शुरू करने हैं लगाने। तो मैं यहाँ पे पोटली बटन रख लेती हूँ और कैसे लगाना है वो आपको मैं दिखा देती हूँ। ये देखिए इस प्रकार आपको पोटली बटन रखने हैं। तो आप मैचिंग भी लगा सकते हो। तो मैंने सेम कलर के लगाए हैं। अब इसके बाद ऊपर से आपको silai लगानी है। तो देखिए पोटली बटन आप किसी भी साइड लगा सकते हो, आप दूसरी तरफ भी लगा सकते हो, वहाँ पे भी आपको निशान लगाने होंगे और पोटली बटन रखने होंगे। तो मैंने ये पोटली बटन लगा लिए हैं। अब लगाने के बाद आपको क्या करना है, इसका दूसरा पीस है ना उसको इसके ऊपर रखना है और रखने के बाद जो पहले पोटली बटन पे जो silai आई हुई है ना उसी silai पे आपको वापस silai लगानी है। तो मैं ये silai भी लगा लेती हूँ ऊपर से। और इसके बाद जो पोटली का एक्स्ट्रा कपड़ा ना उसकी भी cutting कर लीजिएगा, इससे फिनिशिंग अच्छी आएगी। उसके बाद ऊपर से आपको दाब वाली silai लगानी है ताकि ये पोटली बटन सेट हो जाए। तो मैंने silai भी लगा दी। अब इसके बाद जो पीछे डाट है ना, डाट की भी मैं silai लगा लूँगी। जितनी भी आपने जो एक्स्ट्रा लिया था ना कपड़ा, तो मैंने यहाँ पे आधा आधा इंच को मैं कपड़े को दबाऊँगी और तिरछी silai लगा लूँगी।
तो मैंने यहाँ पे ये डाट पे भी है जो सिलाई लगा ली है। अब सिलाई लगाने के बाद जो है इसके गले की cutting करनी है। तो मैंने पीछे वाला पल्ला पहले लिया है, आप पीछे वाला पल्ला कोई भी जो है पल्ले की cutting कर सकते हो। अब जो गले की चौड़ाई मैंने ढाई इंच रखी है और जो गले की लंबाई है मैं तीन इंच रखूँगी। और इस प्रकार बॉक्स बनाना है। बॉक्स बनाने के बाद गोल यहाँ पे राउंड करते हुए इसकी भी cutting कर लेनी है। इसी प्रकार आपको जो है आगे वाला पल्ला ना उसकी cutting करनी है गले की। तो देखिए यहाँ पे ये ध्यान रखिएगा, जो आगे सिलाई आई हुई है ना उसको आपको छोड़ना है और फिर आपको गले का निशान लगाना है। तो मेरे यहाँ पे यहाँ पे पौने तीन हो जाता है चौड़ाई में और लंबाई में मैंने छः या सवा छः के करीब रखा है। और बॉक्स बनाना है। बॉक्स बनाने के बाद राउंड में शेप करना है और इसकी cutting कर लेनी है। आप चाहो तो यहाँ पे आप बुकरम का गला भी बना सकते हो, लेकिन मैं इसमें जो है इसी शेप में राउंड में पट्टी cutting करके लगाने वाली हूँ। वो कैसे cutting करनी है वो भी मैं बता देती हूँ। तो देखिए यहाँ पे मैंने अस्तर लिया, अस्तर को आपको फोल्ड करना है जितना आपका गले की जो चौड़ाई है उससे थोड़ी ज़्यादा। और इसके बाद गले को इसके ऊपर रखना है और यहाँ पे आपको गोलाई में निशान लगा देना। चाहो तो आप डायरेक्ट इसकी cutting भी कर सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पे निशान लगा रही हूँ। और ऊपर से आपको एक्स्ट्रा लेना है एक इंच। इस प्रकार आपको गोलाई में cutting कर लेनी है गोल पट्टी की। इसी प्रकार मैं दूसरी भी cutting कर लेती हूँ और कैसे अटैच करनी है वो भी मैं बताती हूँ। तो देखिए आपको पट्टी को इस प्रकार गले के ऊपर रखना है और ऊपर से सिलाई लगा देनी है। इसी प्रकार आपको आगे वाले गले पे इस प्रकार पट्टी को रखना है और सिलाई लगा देनी है। तो मैंने ये सिलाई लगा दिया। सिलाई लगाने के बाद आपको नोचस लगाने अंदर की तरफ ताकि अच्छी तरह से फोल्ड हो जाए, टर्न हो जाए और फिनिशिंग के साथ आए। अब ऊपर से आपको क्या क्या करना है कि यहाँ पे आपको किनारे वाली यानी कि पट्टी के ऊपर सिलाई लगानी है। तो सिलाई लगाने के बाद ये ना अच्छी फिनिशिंग के साथ जो है टर्न होती है। यहाँ पे आप तुरपाई कर लीजिएगा। ये देखिए मैं आपको गला दिखा देती हूँ। इस प्रकार ये फिनिशिंग के साथ जो आपका गला बन जाएगा। अब इसके बाद आपको क्या करना है, जो पट्टी लगाई है ना उस पर जो आपका जो एक्स्ट्रा जो कपड़ा है ना उसको पहले cutting कर लेना ऊपर से। cutting करने के बाद आपको शोल्डर को अटैच करना है, दोनों को आपस में पकड़ना है। इस प्रकार पट्टी को खोलते हुए ऊपर से आपको सिलाई लगा देनी है। इसी प्रकार दूसरे को रखना है, एक दूसरे के ऊपर सिलाई लगा देनी है। ठीक है, तो मैं इस पर सिलाई लगा लेती हूँ। तो मैंने यहाँ पे ये सिलाई लगा दी। अब इसके बाद सिलाई लगाने के बाद अब सिंपल सा आपको नीचे वाला घेरा तैयार करना है, वो भी मैं cutting कैसे करना है वो भी मैं आपको पूरा बताने वाली हूँ। तो देखिए ये मेरा जो है बाकी का कपड़ा ही, इसमें मैं जो है घेरा भी निकालूंगी, स्लीव भी बनाऊंगी और मैं इसमें प्लाजो भी बनाऊंगी। ठीक है, तो सबसे पहले मैं क्या करूँगी, दो मीटर के करीब मैं कपड़े को यानी कि यानी कि दो मीटर कपड़ा ही मैं यूज़ करूँगी इसमें, यानी कि एक मीटर पहले मैं ले लेती हूँ, उसके बाद उसको कपड़े को फोल्ड करूँगी। तो इस प्रकार ये मेरा कपड़ा जो है वो दो मीटर हो जाएगा। इसको मैं अच्छी तरह से सेट कर लेती हूँ अच्छी तरह से, ताकि यहाँ पे कोई सलवटें ना हो। तो मैंने सेट कर लिया। इसके बाद एक कोने को पकड़ना है और कोने को पकड़ने के बाद ट्रायंगल में कर लेना है। जैसे आप अम्ब्रेला प्लाजो को बनाते हो सेम तरीके से इसको ट्रायंगल में कर लेना है। तो अब देखिए कमर का निशान कैसे लगाना है। चोली पे आपको जो फिटिंग का निशान लगा लेना है, उसके बाद वहीं से आपको फोल्ड कर लेना है और इस प्रकार ऊपर से रख लेना है और जहाँ तक आ रहा है ना वहीं पे आप निशान लगा लीजिएगा। ठीक है, तो इस प्रकार निशान लगा लेना है और जहाँ तक निशान आया ना वहाँ से पहले आप मेज़रमेंट कर लीजिएगा कितना है, तो उतना ही निशान आपको पूरे में लगा देना है, यानी कि पूरे गोलाई में लगा देना। तो इस प्रकार ये जो है ये इसकी जो है चोली की जो है कमर की जो है cutting हो जाएगी।
और निशान लगाने के बाद एक बार फिर मेज़रमेंट कर लीजिएगा कि ये कमर से ज़्यादा तो नहीं है। अगर ज़्यादा होना तो ऊपर से आप क्या करिएगा, आधा इंच और लीजिएगा और पूरे में निशान लगा दीजिएगा, उससे पूरा हो जाएगा ये। और इसके बावजूद यदि आपका पूरा आ रहा हो ना, फिर भी आपको आधा इंच ऊपर से आपको जो है निशान लगाना और cutting करनी है, क्योंकि ये उरे भी हो जाता है, ये बढ़ जाता है। अब इसके बाद लंबाई का निशान लगाना है और लंबाई का निशान आपको कैसे लगाना है तो देखिए जितनी आपकी चोली है ना, पहले आप चोली को माइनस कर लीजिए कितनी लंबाई है, ठीक है। जितनी भी आती है ना पहले उसको आपको माइनस करने के बाद आपको लंबाई का निशान वहीं पे इंची टेप को रखना और लगाना है। और मैं कहाँ तक लूँगी, जहाँ मेरा नीचे से जो कपड़ा फोल्ड है ना वहीं तक निशान लगाऊंगी। और ये मैं बिना जॉइंट का जो घेरा बना रही हूँ तो मेरा बन जाएगा। अगर आपको लंबाई ज़्यादा रखनी है ना तो नीचे से आपका जो है जॉइंट आएगा थोड़ा सा और लंबाई भी आपकी बन जाएगी, लेकिन मैं यहाँ तक रखूँगी इसकी लंबाई तो मेरा बिना जॉइंट का घेरा बन जाएगा। तो इस प्रकार आपको पूरे में निशान लगा लेना, ऊपर से लेके नीचे तक आपको मेजरमेंट कर लेना कि कितना है। तो इस प्रकार पूरे में निशान लगा लेना है। तो देखिए यहाँ पे मैं आपको खास बात बताने वाली हूँ, ध्यान से सुनना। ये देखिए यहाँ से खुला जो भाग है वहाँ से आपको क्या करना है, बारह या तेरह इंच का निशान लगाना पहले। उसके बाद आपको लंबाई में पहले मेजरमेंट कर लीजिए, जितनी आपको लंबाई रखी थी ना उसमें आपको एक इंच प्लस करना है। उसके बाद आपको क्या करना है, जैसे ही आप सर्कल में निशान लगाओगे ना तो आपको कम करते जाना आगे की तरफ, यानी कि पहले आधा इंच कम होगा, फिर पौना इंच कम होगा, फिर आपका एक इंच के करीब आपका कम हो जाएगा गोलाई में कपड़ा, यानी कि सेंटर की तरफ, क्योंकि वहाँ से जो कपड़ा लचकदार हो जाता है, उरेबी हो जाता है और वो बढ़ जाता है, इसलिए बढ़े ना, इसलिए आपको थोड़ा कम करते हुए आपको निशान लगाना है और cutting कर लेनी है। तो मैंने ये cutting कर ली है, ठीक है। तो अब देखें यहाँ पे जो मेरा जितना भी कपड़ा बचा ना, तो ये मेरा कपड़ा सवा मीटर के करीब है। इसमें मैं जो है umbrella स्लीव भी निकालने वाली हूँ और इसमें मैं लेडीज़ पजामा भी बनाऊंगी, यानी कि एक मीटर में पजामा बन जाएगा। और वो मैं किस ट्रिक से बनाने वाली हूँ इसकी वीडियो मैं नेक्स्ट लाने वाली हूँ, उस वीडियो को आप ज़रूर देखना। तो इसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको उस ट्रिक के बारे में पता चल जाए। अब इसके बाद आपको क्या करना है, चोली को राउंड में अटैच करना है। तो राउंड में अटैच करने से पहले आपको क्या करना है, साइड वाली आपको सिलाई लगानी है, जो कमर के पास है फिटिंग वाली सिलाई लगानी है। और सिलाई लगाने के बाद इसको कमर पे यानी कि इसके घेरे पे इसको अटैच करना है, ठीक है। अब घेरे पे आपको कैसे अटैच करना है, सबसे पहले देखिए यहाँ पे जो इसकी अगर आपके घेरे में जो किनारी रहती है ना, किनारी पे अगर आपका खिंचाव आ रहा हो ना तो पहले आप उसकी आप cutting कर लीजिएगा। तो मैं इसकी cutting कर लूँगी। cutting करने के बाद इस पर मैं साइड में भी सिलाई लगा लेती हूँ। और जो नीचे का जो घेरा है ना, नीचे के घेरे को भी आपको क्या करना है, सिंगल पहले फोल्ड करना है, फिर उसके बाद डबल फोल्ड करके ऊपर से सिलाई लगानी है, वो भी मैं आपको बताने वाली हूँ। तो मैंने यहाँ पे फिटिंग वाली सिलाई लगा दी है और घेरे पे भी मैंने साइड वाली सिलाई लगा दी है। अब इसके बाद इसको अटैच कैसे करना है, पहले आपको घेरे पे सेंटर का निशान लगाना है, आगे और पीछे दोनों तरफ लगा लेना है। अब उसके बाद आपको साइड में भी जो है हाफ का निशान लगा लेना है ताकि जोड़ते वक्त ध्यान हो, ठीक है। अब इसके बाद आपको चोली को उल्टा कर लेना है। उल्टा करने के बाद आपको इसके अंदर रखना है और रखने के बाद यहाँ पे सिलाई को सिलाई से मिलाना है। पहले आप इसके अंदर इसको डाल दीजिएगा, इससे अच्छी तरह से ये जुड़ जाएगा।
अब आपको जो है साइड वाली सिलाई दोनों को आपस में मिलाना है, क्योंकि घेरे के में ना आपके एक तरफ ही से जो है सिलाई आएगी, एक तरफ नहीं आएगी। तो इस प्रकार आप अब यहाँ पे पिन्ने लगा लीजिएगा और सेंटर को सेंटर से मिला दीजिएगा, ठीक है। तो मिलाने के बाद यहाँ पे मैं आपको एक और तरीका बताने वाली हूँ। यदि आपका घेरा थोड़ा सा बढ़ भी जाता है ना तो उसको आप कैसे एडजस्ट कर सकते हो, इसी में मैं आपको बताने वाली हूँ। ध्यान से सुनना और ध्यान से देखना। तो मेरा यहाँ पे तो ये पूरा घेरा आ रहा है। तो अब इसके बाद ये क्या करना, आपको गोलाई में सिलाई लगा देनी है। वायदे वे यहाँ पे आपका घेरा बड़ा हो जाता है तो आपको क्या करना चाहिए, देखिए आपको घेरे के ऊपर जो है किनारे किनारे पाँच नंबर की जो है सिलाई लगा देनी चाहिए। इससे आपका घेरा जो है छोटा भी हो जाएगा और बढ़ेगा नहीं और पूरा आपकी चोली के साथ पूरा सेट हो जाएगा। ये है सबसे बेस्ट तरीका। तो यहाँ पे दूसरी बात मैं ये बताना चाहूँगी, जो इसका अंदर का मार्जिन होता है ना उसको आपको पीछे की तरफ फोल्ड करना और ऊपर से आपको सिलाई लगानी है। जिस प्रकार आप बाजू में फोल्ड करते हो ना अंदर का मार्जिन ऊपर से सिलाई लगाते हो, सेम तरीका आपको यहाँ पे भी अपनाना है। तो मैं ये पूरी पे सिलाई लगाने के बाद आपको इसकी बाजू की cutting करना भी बताऊँगी, लेकिन मैं थोड़ा फास्ट बताऊँगी। तो मैंने यहाँ पे जो है कपड़े को इनके अस्तर को फोर फोल्ड कर लिया है चेस्ट के अकॉर्डिंग, और सीधी लाइन लगानी है और बाजू की लंबाई रखनी है, उसमें आपको एक इंच एक्स्ट्रा लेना है क्योंकि मैं आगे डिज़ाइन बनाने वाली हूँ, इसलिए मैंने एक इंच एक्स्ट्रा लिया है। और उसके बाद तीन इंच की गोलाई का भी आपको निशान लगाना है, तीन इंच रखूँगी यहाँ पे। और गोलाई के लिए मैंने ये निशान लगा दिया, ऊपर से ढाई इंच का निशान लगाऊंगी और आधा मोल की लंबाई का निशान लगाऊंगी। यहाँ पे गोलाई कर देनी है और मोरी का निशान लगाना है। और ये मैं वीडियो फास्ट दिखा रही हूँ क्योंकि मैं स्लीव की जो है cutting काफ़ी बार बता चुकी हूँ और मेरी सेपरेट वीडियो भी डाली हुई है। तो मैंने इसकी cutting कर ली है अस्तर पे। अब इसके बाद आगे की इसकी cutting करनी है और इसको आपको मेन फैब्रिक पे रख के cutting कर लेना है। तो मैंने इसकी ये cutting कर ली। अभी देखिए इसका जो Umbrella घेरा वो कैसे निकालना है। तो देखिए ये तिरछा कपड़ा जो बचा हुआ था ना, इसी में मैं घेरा निकालूंगी। आपको क्या करना है, कपड़े को डबल करना है और फोल्ड कर लेना है इस प्रकार तिरछा ट्रायंगल में। फोल्ड करने के बाद आपको जो है स्लीव की मोरी को रखना है इसके ऊपर, जैसे पहले रखा था ना, जैसे चोली को उसी प्रकार रखना है और आपको वहीं पे निशान लगा लेना है जहाँ तक ये मोरी आ रही है, ठीक है। तो मैं पूरे खुले में जोड़ने वाली हूँ, राउंड में नहीं जोड़ूंगी। अब ऊपर से आपको आधा इंच और निशान लगाना है ऊपर की तरफ, क्योंकि वो सिलाई में जाने वाला कपड़ा। अब आपको स्लीव की लंबाई रखनी है कितनी, उतना आप निशान लगा लीजिएगा और एक इंच आपको एक्स्ट्रा लेना है सिलाई के लिए, ठीक है। तो मैं इस पर पूरे पे ये निशान लगा लेती हूँ, जितना भी आ रहा है ना इतना आप पूरे पे गोलाई में निशान लगा लीजिए और इसके बाद आप इसकी cutting कर लीजिएगा। तो इस प्रकार ये दोनों स्लीव का घेरा निकल गया। अब इसके बाद जो स्लीव बनाई थी ना उसको मेन फैब्रिक पे जो है रख के cutting करना है। तो देखिए मैंने कपड़े को फोर फोल्ड किया है। अब कपड़े को कैसे करना है, तो यहाँ पे कपड़े को बचाते हुए देखिए मैं ध्यान से इसकी cutting करूँगी। जहाँ तक जो कपड़ा आ रहा ना वहीं तक मैं ये यहाँ पे निशान लगा लेती हूँ ताकि कपड़ा कम से कम वेस्ट हो, ख़राब ना हो और मेरा जो है पूरा जो है सूट बन जाए। तो मैंने इसकी जो है cutting कर ली है। अब इसके बाद आपको क्या करना है, सीधा सही है कि आपको जो अस्तर है स्लीव के ऊपर अटैच करना है, जैसे पहले चोली को किया था वैसे इसको भी करना है। आपको पाँच नंबर की सिलाई लगानी है इसको अस्तर को रखते हुए चारों तरफ। तो मैं ये पूरे पे लगा लेती हूँ।
तो मैंने ये फिनिशिंग भी इसकी कर ली है। फिनिशिंग भी करने के बाद आपको इसको घेरे को अटैच करना है, यानी कि जो इसका जो नीचे का बॉटम उसको अटैच करना है। तो देखिए स्लीव के मोरी पे पहले आपको सेंटर का निशान लगाना है, उसके बाद जो इसका घेरा है ना Umbrella, उसके भी आपको सेंटर का निशान लगाना है और स्लीव को सीधा रखना है और घेरे को उल्टा रखना है और सेंटर को सेंटर से मिलाते हुए आपको ऊपर से सिलाई लगा लेनी है, ठीक है। पहला तरीका तो हुआ ये, ठीक है। मैं इस पर सिलाई लगा लेती हूँ। तो मैंने सिलाई लगा दिया और मेरा जो साइड से ना थोड़ा थोड़ा ये बढ़ गया। आप चाहो तो इसकी cutting भी कर सकते हो, अगर बाय the way आप cutting नहीं करना चाहो तो मैं आपको दूसरा तरीका भी बताती हूँ। तो देखिए कैसे करना है। आपको जो है इसका सेंटर पॉइंट निकालना है पहले स्लीव का, जैसे पहले निकाला था इसका भी सेंटर पॉइंट निकालना है, घेरे का भी। अब आपको क्या करना है, सेंटर को नहीं मिलाना, आपको कोने से मिलाना है। कोने से मिलाते हुए आपको जितना बीच में कपड़ा बचता है ना वहाँ पे आप बॉक्स प्लीट बना दीजिएगा इस प्रकार और ऊपर से आप सिलाई लगा दीजिएगा। तो इस प्रकार भी स्लीव बनती है और वो भी अच्छी लगती है, ठीक है। लेकिन मैं ऐसा नहीं बनाऊंगी, मैं सीधी वाली बनाने वाली हूँ। जो मेरा एक्स्ट्रा कपड़ा है मैं उसकी cutting कर दूँगी साइड से। और इसकी cutting करने के बाद जो इसका नीचे का घेरा है ना, बॉटम है, उसको फोल्ड करना है। तो इसके लिए पहले आपको सिंगल फोल्ड करना और सिलाई लगानी होगी, उसके बाद दोबारा फोल्ड करना होगा और सिलाई लगानी होगी। तो वो मैं आपको मशीन पे अच्छी बारीकी के साथ बताने वाली हूँ। तो देखिए यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, कपड़े को थोड़ा सा फोल्ड करना है। फोल्ड करने के बाद आपको दोनों हाथों से इसको कपड़े को थोड़ा थोड़ा फोल्ड करने के बाद ऊपर से आपको सिलाई लगानी है। यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि कपड़े को बिल्कुल भी नहीं खींचना है, क्योंकि यहाँ पे कपड़ा आपका उरे भी हो जाता है और खींचने के बाद ये आपका फिनिशिंग नहीं आएगा। तो यहाँ पे दोनों हाथों का आपको यूज़ करना है और राइट हाथ से आपको कपड़े को ऊपर करते जाना है और आपको ऊपर से सिलाई लगाते जाना है। तो इस प्रकार आपको उंगलियों का यूज़ करना है और धीरे धीरे सिलाई लगानी है, फास्ट नहीं चलानी है सिलाई को, वरना आपकी फिनिशिंग नहीं आएगी। तो इस प्रकार ये पूरी पे सिलाई लग जाएगी, थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है आपको। तो मैंने सिलाई लगा दिया। अब इसके बाद दूसरी बार आपको इसको फोल्ड करना है और ऊपर से एक बार जैसे पहले सिलाई लगाई थी ना वैसे आपको ऊपर से सिलाई और लगानी है। और जब आप दूसरी बार सिलाई लगाते हो ना तो आपकी सिलाई भी बड़ी अच्छी प्रकार लग जाएगी, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी आपकी। और इसमें भी आपको दोनों हाथों का यूज़ करना है और धीरे धीरे आपको सिलाई को चलाते जाना है, कपड़े को खींचना नहीं है। और ये बड़ी मतलब आसानी से सिलाई लग जाती है, मुश्किल नहीं है, दिखने में ही मुश्किल लगती है, जब आप ट्राई करोगे ना तो आपसे भी ये लग जाएगी। तो मैंने ये घेरा इसको फोल्ड कर लिया है। तो ये देखिए फिनिशिंग के साथ ये मुड़ा भी है। अब आप इसके बाद आपको इसकी जो है फिटिंग वाली सिलाई लगा देनी है, वो भी मैं लगा लेती हूँ। तो सेम तरीके से आपको कुर्ती के घेरे को फोल्ड करना है। अब स्लीव को अटैच कैसे करना, तो देखिए दोनों की जो कटाई है वो ऊपर की तरफ होनी चाहिए। अब स्लीव को आपको उल्टा करना है। उल्टा करने के बाद इसको जो है कुर्ती के अंदर डाल देना है। डालने के बाद आपको जो स्लीव की जो सेंटर पॉइंट है ना उसको लेना है और जो कुर्ती का जो शोल्डर है ना, जो शोल्डर वाली सिलाई है उसको लेना, आपस में मिलाना है। मिलाने के बाद आप स्लीव को एक बार देख लीजिएगा कि ये बड़ी छोटी तो नहीं है, तो मेरी पूरी है। अब इसके बाद आपको गोलाई में सिलाई लगा लेनी है, तो मैं दोनों पे लगा लेती हूँ, उसके बाद आपको दिखाती हूँ। तो मैंने पूरी कुर्ती रेडी कर ली है। तो ये कुर्ती आपको कैसी लगी, और मैंने पूरी कोशिश की आपको सभी बातें बताने की, और मुझे आशा है कि आप इस वीडियो को देखने के बाद ये कुर्ती बना लोगे।
और ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो ना तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, शेयर ज़रूर कर देना। और यदि आप नए हो इस चैनल पे आए और वीडियो को देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। इसी प्रकार मैं आपके लिए silai से जुड़ी नई नई वीडियो लाती रहूँगी, वो भी पूरी डिटेलिंग के साथ। यदि आप फेसबुक से इस वीडियो को देख रहे हो तो चैनल को फॉलो ज़रूर कर देना।
तो मिलते हैं फिर एक और नई silai की वीडियो के साथ। तब तक के लिए सभी को मेरी तरफ से बाय बाय। और हाँ, इस ड्रेस को ट्राई ज़रूर करना।